bihar ssc inter level के लिए दोस्तों 27 लाख फॉर्म गिर चुका है और ये बहुत ही अच्छी वैकेंसी और बहुत बड़ी वैकेंसी है और इसका एग्जाम का जिम्मेदारी जो है बेल्ट्रॉन को सौंप दिया गया है। इसका मतलब साफ है कि खेल तो होने वाला है, लेकिन किस रूप में, आइए इस वीडियो में हम लोग जानते हैं।
और कुछ लोग
ये भी जानना चाह रहे थे कि bihar ssc का हम तैयारी कैसे करें, इसके लिए कोई उपाय बताइए, कोई प्लेटफॉर्म बताइए, वो भी आपके लिए आ चुका है। नमस्कार दोस्तों, Anand Study Online चैनल में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। तो बहुत सारे लोगों का सवाल आ रहा था मेरे WhatsApp पे या टेलीग्राम पे कि bihar ssc का कुछ अपडेट बताइए कि इसका एग्जाम कब तक होने का संभावना है, कब तक हम इसका एग्जाम का वेट कर सकते हैं और किस तरह से हम तैयारी कर सकते हैं, क्या अपडेट आपके तरफ से इसमें निकल करके आ रहा है। तो ध्यान से आप सुनिएगा दोस्तों, इस पूरे वीडियो में आपको bihar ssc से संबंधित बहुत सारा चीज बताने वाले हैं, कुछ प्रीवियस रिकॉर्ड भी बताने वाले हैं और आगे क्या होगा ये भी बताने वाले हैं। सबसे पहले बता दें आपको, ये bihar ssc की बहुत ही पॉपुलर वैकेंसी जो कि bihar ssc inter level का होता है और इसके बारे में आपको जानकारी होगा कि 2014 के बाद ये फॉर्म 2023 में निकाला गया, अभी 2024 का सितंबर चल रहा है और अभी तक इसका एग्जाम का किसी भी तरह का कोई भी गारंटी नहीं लिया जा रहा है आयोग के द्वारा और ये बहुत ही गलत बात है। चूंकि ये नोटिफिकेशन में लिखा होता है कि एक साल तक में हम इसका ज्वाइनिंग भी आपको दे देंगे, मतलब पूरा प्रक्रिया को समाप्त करने का जो पूरा समय होगा वो एक साल का होगा, लेकिन ऐसा है नहीं, 2023 में निकला है, 2024 होने को जा रहा है, इसमें भी अभी तक अपडेट नहीं आया है और 2014 के बाद ये वैकेंसी निकला है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि bihar ssc inter level का ये जो वैकेंसी है ये बिहार का सबसे ज्यादा फॉर्म भरे जाने वाला वैकेंसी है और ये अभी तक का सबसे बड़ा वैकेंसी होगा, ठीक है, फॉर्म भरे जाने के मुकाबले। चूंकि आपको पता है कि ये बारह हजार एक सौ निन्यानवे सीट जो कि अलग अलग पद पे निकला था, बहुत सारे ऐसे पद थे जिसके लिए बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया, यानी कि करीब आपको बता दें कि 27 लाख फॉर्म गिरा, जो कि अभी तक का सबसे बड़ा संख्या है। और इसी कारण से आपका आयोग भी कंफ्यूज्ड है कि 27 लाख लोगों का हम एग्जाम कैसे ले पाएंगे। इसी कारण से बार-बार ये अलग-अलग टाइप का नोटिफिकेशन दे करके आपके समय को ये बढ़ा रहा है, यानी कि एग्जाम को जिस समय पर लेना चाहिए उस समय पर ये नहीं ले पा रहा है। बार-बार अलग-अलग नोटिस देता है, अलग-अलग नोटिस देने का इसका मतलब यही होता है कि चलो इसके कारण 2-3 महीना एक्स्ट्रा लेट हम कर पाएंगे, ठीक है। तो 27 लाख लोगों का एग्जाम पहले ऑफलाइन होना था और आपको नोटिस मिला होगा कि इसका एग्जाम जो होगा कैसे होगा, तो ऑनलाइन तरीके से लिया जाएगा। अब सबसे बड़ा सवाल है दोस्तों कि आपको नोटिस वगैरह भी हम पढ़ के दिखाने वाले हैं, मतलब बताने वाले हैं, आपको याद ताजा हो जाएगा। और सबसे पहला बात है कि यहाँ पे जो फॉर्म फिलअप हुआ वो 27 लाख हुआ और इसका एग्जाम जो होगा ऑनलाइन लिया जाएगा, सीबीटी बोला गया, चलो ये भी ठीक है, ऐसे पहले बता देता तो ज्यादा अच्छा था, चलो कोई बात नहीं तुम ऑनलाइन लो। लेकिन ये 27 लाख लोगों का एग्जाम ऑनलाइन लेना शायद बहुत ज्यादा मुश्किल इसको लग रहा है। इसी कारण से इसने क्या किया कि आपके एग्जाम को जो है बेल्ट्रॉन को सौंप दिया। बेल्ट्रॉन आपका एग्जाम लेगा और ये एग्जाम को कनेक्ट करवाएगा। और बेल्ट्रॉन एक ऐसा विभाग या ऐसा प्लेटफॉर्म है दोस्तों, अगर इसके द्वारा एग्जाम को कभी भी लिया गया है तो इसका प्रीवियस रिकॉर्ड अगर हम लोग देखते हैं बेल्ट्रॉन का तो बहुत ज्यादा अच्छा नहीं रहा है, यानी कि एग्जाम में धांधली हो गया, क्वेश्चन आउट हो गया, एग्जाम का पेपर अच्छे सेट ना होना, बहुत तरह का आरोप इस पे लगते रहा बेल्ट्रॉन पे। और इसको सौंपा गया है आपके bihar ssc inter level का फॉर्म का एग्जाम, ठीक है, ये लेगा, इसके द्वारा लिया जाएगा और उम्मीद है कि टीसीएस को। लेकिन खैर अभी वो सब चर्चा नहीं, सबसे पहला बात ये करना चाहते हैं कि 27 लाख जो फॉर्म गिरा है दोस्तों, ये सभी लोग कौन थे जो कि चाहते थे कि bihar ssc में हम जॉब लेंगे और बढ़िया सा जॉब, सरकारी नौकरी हमको मिलेगा, बारह हजार एक सौ निन्यानवे में से कम से कम एक सीट हमको मिल जाएगा किसी भी पोस्ट पे, और वो तैयारी में भी लग चुके थे। लेकिन अब वो धीमा गति कर चुके हैं अपना। क्यों? क्योंकि ये फॉर्म का कोई भी अपडेट नहीं आ रहा। लेकिन हम ये आपको बताना चाहते हैं कि आपका एग्जाम अब बहुत ज्यादा देर भी नहीं किया जाएगा, क्योंकि बहुत सारे माध्यम से आयोग पर भी दबाव पड़ रहा है कि तुम एग्जाम ले लो, वो चाहे आपका उसके सोशल मीडिया से हो, वो उसके सोशल मीडिया हैंडल पे उसको मैसेज जा रहा है, या ट्विटर के माध्यम से भी समझ में आता है। तो ये सभी चीज को देखते हुए, और वीडियोज भी हम लोग देते रहते हैं, वो सभी उसके कानों तक पहुंचता होगा। अगर आप लोग शेयर करते हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तीन चीज जरूर करिएगा, इससे बहुत इफेक्ट पड़ता है। अब बात करते हैं कि आपका एग्जाम, और आप लोग तो यही खुशखबरी के तौर पर होंगे ना कि चलो 2014 के बाद ये फॉर्म आया तो इस बार तो अच्छे से लेगा एग्जाम और मेरा नौकरी हो जाएगा bihar ssc इंटर लेवल में, तो बहुत अच्छा होगा, ये सभी सोच करके। और अच्छा नौकरी भी है, ऐसा नहीं बोल रहे हैं, नौकरी भी बहुत अच्छा है। अगर हो गया आपको तो समझिएगा कि भगवान से भेंट आपका हो गया है। नौकरी बहुत ही शानदार, इसमें कुछ कुछ पोस्ट तो इतने अच्छे हैं जिसमें नौकरी बहुत लोगों को मतलब मिलना असंभव होता है, बहुत कम लोग ही उसके पात्र हो पाते हैं। सबसे पहला बात हम करना चाहेंगे कि ये बेल्ट्रॉन को एग्जाम का जिम्मा सौंपा है, इसके कारण कुछ एग्जाम में धांधली होगा, और जिस समय अगर धांधली हो गया तो हम लोग बिल्कुल आपके साथ रहेंगे और इस एग्जाम को कैंसिल भी होना पड़ेगा। तो ये आयोग को पहले ही सोच करके चलना चाहिए कि किसी भी तरह कोई धांधली नहीं। अब बात करते हैं कि आपका एग्जाम अगर लिया भी जाएगा, लिया भी जाएगा एग्जाम, तो तीन शिफ्ट में आपका एग्जाम कम से कम चलेगा और पर डे आपका एग्जाम लिया जाएगा, तो एक महीना से ज्यादा का समय आपका एग्जाम चलने वाला है। क्यों? क्योंकि बिहार में ऑनलाइन के लिए भी व्यवस्था है, एग्जाम हो सकता है ऑनलाइन, लेकिन इतने लोगों का ऑनलाइन, 27 लाख लोगों का ऑनलाइन एग्जाम लेना मतलब बहुत ज्यादा संख्या होता है, दिक्कत तो होगा। इसी प्रकार से इस आयोग भी कंफर्म नहीं हो पा रहा है, और 27 लाख लोग जो फॉर्म भरे हैं, इसका पैसा तो उसके पास है, कितना कितना रुपया लिया था ये भरने में, इतना पैसा उसके अकाउंट में होगा, उसका सूद जोड़िएगा, उसका इंटरेस्ट जोड़िएगा तो कितना ज्यादा हो चुका होगा, ठीक है। और उसी से आप लोग को सैलरी भी मिलने वाला, ठीक है। तो ये मत सोचिएगा सरकार आप लोग पे एहसान कर दिया, यही पैसा का आप इंटरेस्ट जोड़िएगा तो पागल हो जाइएगा, ठीक है, जितना पैसा उसके अकाउंट में पड़ा हुआ होगा और आप लोग दिए हैं उसको फॉर्म भरने के नाम पे, ठीक है। ये भी तो बेल्ट्रॉन को दिया गया और एक मंथ से ज्यादा आप लोग का एग्जाम चलेगा, जो कि तीन शिफ्ट में, मतलब सुबह दोपहर शाम करके भी पर डे, तब एक मंथ से ज्यादा चलेगा। अब इसके लिए आपको हम बता दें कि क्लास भी आ चुका है, ठीक है, और चर्चा करते हैं, नोटिफिकेशन भी दिखाते हैं और थोड़ा सा आपको सिलेबस भी हम समझा देंगे ताकि आप कंफर्म हो जाए कि कैसे कैसे एग्जाम लिया जाएगा। लेकिन अभी आपको बताते हैं कि आपका जो क्लास आ चुका है इसके लिए वीडियो क्लास जो कि नया है, एकदम बेहतर है, वो आप कैसे इसको ज्वाइन कर सकते हैं।
यहाँ पे ध्यान
ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अगर आप लोग के मोबाइल में Shiksha Path का एप्लीकेशन डाउनलोड है जो कि आप Play Store से कर सकते हैं, इसका लिंक वगैरह हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स दे दिए हैं, तो उस एप्लीकेशन पे आप लोग का क्लास आ चुका है, आपके यहाँ पे स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। अगर उस एप्लीकेशन को आप ओपन करते हैं, मोबाइल नंबर, पासवर्ड वगैरह, ईमेल आईडी देखे आप उसमें लॉग इन करते हैं, तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुलेगा जो दिख रहा है। और वहां पे आप अगर इसके कोर्स बैच में जाते हैं तो यहाँ पे सामने में ही आपको दिख जाएगा बिहार इंटर लेवल के लिए, बिहार देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा bihar ssc inter level के लिए संपूर्ण तैयारी के लिए टारगेट बैच आ चुका है, जिसके लिए आप इंक्वायरी वगैरह भी इस नंबर पे कर सकते हैं, जिस भी तरह का इंक्वायरी चाहिए। और इसका फीस रखा गया है तीन सौ निन्यानवे रुपया, यानी कि आप मात्र तीन सौ निन्यानवे दे करके इसका टारगेट बैच का तैयारी आप कर सकते हैं। वो सभी चैप्टर, वो सभी सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जाएंगे जो कि bihar ssc के लिए संपूर्ण तैयारी होगा। और जो भी नए लड़के हैं जो कि नहीं जानते हैं bihar ssc का तैयारी हम कैसे कर पाएंगे, तो आराम से इस माध्यम से आप कर सकते हैं। अब इसमें क्या खास दिया गया है, इसमें व्यू डिटेल्स में हम लोग जाते हैं, देखते हैं। तो यहाँ पे क-, बताया गया है कि bihar ssc का तैयारी आप लोग कर सकते हैं। और ये बैच जो है सोलह सितंबर से स्टार्ट हो गया है, यानी कि वीडियो क्लास आपको, अ, प्रोवाइड करा दिया गया है और लाइव भी चल रहा है, मतलब जो आप क्लास छोड़ चुके हैं वो रिकॉर्डेड रखा हुआ आप पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन में जाकर के आप इसको बाय now पे क्लिक करके बाय कर सकते हैं और सभी चीज को पढ़ सकते हैं। साठ दिन का ये टारगेट बैच होगा, साठ दिन का दो महीना का समय अभी एग्जाम में आपके पास आराम से है, कोई भी दिक्कत नहीं है, आप इसको कर सकते हैं। अब ये उन लोगों के लिए ज्यादा इफेक्टिव होगा जो कि बिल्कुल भी तैयारी नहीं किया और चाहते हैं कम समय में तैयारी करें। और कुछ लोग पूछ भी रहे थे कि क्लास हमको बताइए, वीडियो क्लास बताइए कि कहाँ पे आ चुका है और हम उसको करें और bihar ssc के लिए हम कुछ तैयारी अच्छे से कर पाए, समझ में आ जाए, तो ये क्लास आपके लिए इफेक्टिव होगा। यहाँ पे daily live video recording, chapter wise theory, आपका प्रैक्टिस सेट, क्विज सब चीज चलता है और ये आपको फायदा ही करेगा। और यहाँ पे बाय now पे क्लिक करके आप इसको बाय भी कर सकते हैं, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे दिया गया है बाय now, इस पर क्लिक करके आप इसको बाय भी कर सकते हैं। और इसमें डेमो वगैरह भी इसमें देख सकते हैं, जो भी डेमो इसमें अपलोड किया गया है, ठीक है। तो ये आप लोग कर सकते हैं और ये आप लोग के लिए फायदेमंद रहेगा। तो यहाँ पे आप लोग का टाइम टेबल वगैरह आप जब जाएंगे एप्लीकेशन पे भी देख सकते हैं, यहाँ भी दिया गया है वो देख सकते हैं, ठीक है। तो इसके, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स दे दिया गया है। एप्लीकेशन सबसे पहले Play Store से डाउनलोड करिए Shiksha Path का, और वहां पे जाकर के bihar ssc के बैच में जाकर के इसको परचेज करके और इसमें जितने भी वीडियोस दिए गए हैं उसको पढ़िए, देखिए, और लाइव वीडियोज में भी आप भाग ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं, अच्छे से bihar ssc के लिए आप तैयारी कर सकते हैं। तो जिनको जरूरत था, जिनको बैच चाहिए था, उनके लिए बैच भी आ गया है जो कि नया सोलह सितंबर से स्टार्ट हो चुका है। आप इसमें अभी भी जाकर पढ़ सकते हैं, ठीक है। आप लोग को याद भी होगा दोस्तों कि जब इसका वैकेंसी निकला था दो हज़ार तेईस में तो कितना बड़ा भीड़ इसके लिए एक्टिव हो चुका था कि चलो ये वैकेंसी आ गया है, इसमें तो एक सीट हम कंफर्म करेंगे। और वो सभी लोग थोड़े थोड़े निराश हो चुके हैं इसको, इसके हरकत को देख करके, चूंकि आपको हरकत को हम इसका, इसका प्रीवियस हरकत जो है, इसका प्रीवियस एक्टिविटी जो है वो आपको हम दिखाते हैं, इससे भी आपको समझ में आएगा कि क्या गेम जो है bihar ssc के एग्जाम में होने वाला है। समझिएगा ये सब प्रीवियस नोटिस है जो कि पहले आया था, लेकिन अपडेट आपको हम अभी कर रहे हैं। इंटर स्तरीय परीक्षा भर्ती के लिए करना होगा इंतजार, आपको सामने में दिख रहा है। उसी समय जब वैकेंसी आया था तो बहुत तरह का उलटफेर जो हो रहा था इसके माध्यम से करना हो रहा था। तो इसमें बताया भी गया था कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग के लगभग नौ वर्ष के बाद, नौ वर्ष के बाद द्वितीय इंटर स्तरीय भर्ती परीक्षा दो हज़ार तेईस में वैकेंसी निकाली। पहली इंटर स्तरीय दो हज़ार चौदह में निकली थी और इसके लिए अभी तक भी कोई अपडेट नहीं आ रहा है। और वहीं पर दूसरी इंटर स्तरीय भर्ती दो हज़ार तेईस के नवंबर तक आवेदन लिया गया था, दो हज़ार तेईस के नवंबर तक आवेदन लिया गया था। सुधार के लिए दो बार मौका दिया गया, दो दो बार एक एक महीना के लिए मौका दिया गया, जान करके लेट कर रहा था, मतलब एक महीना तक फॉर्म भी भराया, फिर रिपीट फॉर्म भराया एक महीना तक, फिर सुधार का मौका, मतलब जानबूझकर समझ में आ रहा था कि ये समय आपका खा रहा है, चूंकि इसको एग्जाम लेने में दिक्कत हो रहा है, ठीक है।
18 मार्च तक सुधार का मौका दिया। इसी बीत जाने के बाद भी अब तक आयोग का वेबसाइट पर परीक्षा संबंधित कोई उपलब्ध नहीं कराई गई है और तीन माह के बाद होगी इंटर स्तरीय परीक्षा, मतलब उस समय भी लेट करके ही आप लोग का यहाँ पे दिया जा रहा था। तो इस तरह का नोटिस पेपर कटिंग के माध्यम से आप लोग के लिए निकला था। उसके बाद आपको हम बता दें कि और भी नोटिस जो कि आपको बताया गया कि यहाँ पे लिया जाएगा, आपका बेल्ट्रॉन के माध्यम से लिया जाएगा, उसका भी नोटिस आप लोग देखिए यहाँ पे दिया गया, जो कि कुछ ही दिन पहले आया था। इंटर स्तरीय परीक्षा के लिए एजेंसी का चयन हो गया है, जिसमें बोला गया है कि ऑनलाइन मोड में परीक्षा होगा, इसका जिम्मेवारी जो है बेल्ट्रॉन को सौंपा गया। तो इस तरह से आप लोग का सत्ताईस लाख लोग इसमें फॉर्म को भरे थे और दो हज़ार तेईस के सितंबर में आवेदन लिया गया था। परीक्षा माध्यम बारह हजार एक सौ निन्यानवे पदों पर नियुक्ति होगी, ये आयोग की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था। इसके बाद दोस्तों जितना भी नोटिस निकल रहा है उसे साफ ये समझ में आप लोग को भी आता होगा और हम बता रहे हैं तो आप लोग को समझ में जरूर आ रहा होगा कि ये टाइम टेकन कर रहा है, मतलब आपका समय लेने का प्रयास कर रहा है, लेकिन आप लोग को ज्यादा भी वेट नहीं करना पड़ेगा, उतना भी वेट नहीं करना।
bihar ssc का
करना कितना है तो आपको बता दें कि इसका एग्जाम, एग्जाम जो डेट होगा दोस्तों वो जनवरी से फरवरी तक में आपका कंफर्म कर दिया जाएगा, यानी कि 2025 के जनवरी फरवरी में आप लोग का bihar ssc इंटर लेवल का एग्जाम लगभग कंफर्म हो जाएगा कि कब होना है, यानी कि एडमिट कार्ड वगैरह सब कुछ तैयार करा लिया जाएगा। तो ज्यादा भी आप लोग को इंतजार नहीं करना है, जितना भी हो रहा था अब आयोग भी आपका उब चुका है और अब इसको लेना ही पड़ेगा, चूंकि चुनाव भी नजदीक है, इस कारण से ये चु-, ये चुनाव से पहले एग्जाम को लिया जाना है। जिसका सिलेबस क्या होगा दोस्तों, तो सिलेबस आप लोग का बताया गया था, जिसमें जीके जीएस के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये काफी महत्वपूर्ण योगदान रखेगा, मतलब काफी हार्ड होता है जीके जीएस को पूरा करना मैथ रीजनिंग के मुकाबले। तो इसमें 75 क्वेश्चन पूछा जाएगा, 75 क्वेश्चन जीके जीएस से मिला करके, जिसमें जीके से आपका 50 क्वेश्चन होगा और जीएस से आपका 25 क्वेश्चन होगा। और इसी में आपको करंट अफेयर्स, यानी कि ये 50 क्वेश्चन में करीब करीब आप मान करके चलिए 6 से लेकर के 10 तक आपका करंट अफेयर्स भी इंक्लूड रहेगा, जो कि आपको परेशान करेगा। तो करंट अफेयर्स को भी आपको पढ़ते चलना है, उसको छोड़ना नहीं है, ठीक है। और करंट अफेयर्स का न्यू बुक भी आ चुका है मार्केट में, जो कि आपको हम बताएंगे, इसके बारे में पूरा चर्चा करेंगे। करंट अफेयर्स के लिए भी बुक आ चुका है टॉप स्पीड पब्लिकेशन का। अगर करंट अफेयर्स आप पढ़ना चाहते हैं तो इस बुक को आप जरूर प्रयोग करिए और देखिए कि कितना इफेक्टिव है। एकदम न्यू लॉन्च किया गया है और बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोग के लिए सटीक चीज करंट अफेयर्स का वार्षिकांक के तौर पे आप लोग के लिए दिया गया, ठीक है। ये टॉप स्पीड की तरफ से करंट अफेयर्स है, टोटल न्यू एकदम, आप लोग इसको भी प्रयोग में ला सकते हैं। आप कहीं भी इसको बुक हॉस्टल पर जाकर परचेज भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाला, ठीक है। ये करंट अफेयर्स काफी बेहतर होगा। तो करंट अफेयर्स भी, अब बाकी ये सब आपको जानकारी हम इसलिए भी देते हैं दोस्तों ताकि आप अपडेट रहें किसी भी चीज से, ऐसा ना हो कि आपको पता ना हो, पता हो आपके मन पर है कि उसको बाय करें या ना करें, वो आपके मन पर हो, लेकिन पता आपको मार्केट का हर एक एक्टिविटी होना चाहिए कि क्या अपडेट हो रहा है और क्या ओल्ड हो रहा है, ठीक है। चलिए जीके जीएस पचास क्वेश्चन, मैथ आपका हो जाएगा पच्चीस क्वेश्चन पूछा जाएगा मैथ से, और रीजनिंग से पचास क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो ये सभी को मिलाकर के करीब करीब डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसके लिए दो घंटा पंद्रह मिनट का समय आपको दिया जा रहा है और जिसमें आपको अच्छा से स्कोर करना पड़ेगा क्योंकि ये पीटी परीक्षा होगा और इसके बाद आप लोग का मेंस होने वाला है, तो दोनों पे आपको ध्यान देना है। सबसे पहले तो आपको पीटी निकालना होगा और इसके लिए जितना कड़ा मेहनत होगा आप लोग को करना पड़ेगा। अगर आप लोग को बारह हजार एक सौ निन्यानवे में एक सीट चाहिए जो जिस भी वैकेंसी के लिए आप अप्लाई किए हैं, तो आपको कड़ा मेहनत तो करना पड़ेगा और जो कड़ा सब्जेक्ट है उसको ज्यादा पढ़ने का प्रयास करिए। हो सकता है कि आपको 6 से 10 क्वेश्चन जो करंट अफेयर्स के ना बन पाए, ये भी आपका रिजल्ट रोक पाए, तो करंट अफेयर्स को भी लेकर के चलना है, ठीक है। बुक वगैरह हम बताए दिए हैं, जीके का ये बुक बता दिए हैं, सब चीज का हम बताते हैं, जो भी मेरे तरफ से आपके लिए बेहतर होता है वो आपको बताते हैं, ठीक है। खरीदना ना खरीदना या उसके आगे जाना, उसको समझना आपके ऊपर होता है, जो करते हैं वो आपसे आगे रहते हैं, ये हम कह सकते हैं हमेशा। तो ये 75 क्वेश्चन यहाँ से और 75 क्वेश्चन यहाँ से, ये दोनों को पूरा करने के बाद आपका एक अच्छा स्कोर बनेगा जो कि पीटी आपको निकालेगा, क्वालिफाई करवाएगा। फिर मेंस में जैसा आपका नंबर आएगा उसी हिसाब से आपका मेरिट भी बनाया जाएगा। तो ये बहुत ही बेहतर वैकेंसी होने वाली है। 2014 के बाद आपको 2023 यानी कि 24 में मौका मिला है, तो ध्यान से इसको करिएगा। वन बाई फोर का निगेटिव मार्किंग भी आपको इस एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा, जो कि बिहार इंटर लेवल का परीक्षा होगा, ठीक है। सभी के लिए एक ही परीक्षा होगा पीटी का, और इसी परीक्षा में आपको पास करने का मौका भी मिलेगा। अगर इसमें पास नहीं किए तो आपका ये हाथ से वैकेंसी चला जाएगा। फिर ये वैकेंसी कब आएगा, इस बार तो 8 साल 9 साल बाद आया, अगले बार हो सकता है 19 साल बाद आए, तो आप इसका फायदा नहीं उठा सकते हैं। तो आप लड़के हैं चाहे लड़की हैं, इस वीडियो को अगर देख रहे हैं तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और इसी तरह का अपडेट आपको हम बताते रहते हैं, कोई भी नोटिफिकेशन आता है, कोई भी अपडेट आता है आपको बताते हैं, और ऐसे भी आपको हम बीच बीच में अपडेट करते रहते हैं ताकि आप भूल ना जाएं कि आपने फॉर्म भरा है bihar ssc इंटर लेवल का। कभी-कभी आप लोग भूल भी जाते हैं, ऐसा कमेंट भी हम देखते हैं कि हम तो भूल चुके हैं। अगर अच्छे से एग्जाम को ये कंडक्ट करवाता है, ऑनलाइन एग्जाम है, अगर अच्छे से कंडक्ट करवाता है, किसी भी तरह का दाग धब्बा नहीं लगता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो हम लोग साथ जरूर हैं। आप लोग का स्पष्ट तौर पे एग्जाम दिया जाएगा, अच्छे से क्वेश्चन दिया जाएगा और ट्वेल्थ लेवल का क्वेश्चन होगा और आप लोग पास भी उसमें अच्छे से कर पाएंगे अगर पढ़ेंगे तो। बिल्कुल भी अफवाह पर ध्यान नहीं देंगे, जो भी अपडेट आएगा आपको हम जरूर बता दिया करेंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आप जरूर कुछ समझे होंगे कि तैयारी हमको कितना दिन में करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, हर चीज आपको हम बताते हैं, कुछ अपडेट भी बताते हैं, वीडियो क्लास भी आया वो भी बता दिए, करंट अफेयर्स का बुक न्यू एकदम लॉन्च हुआ है वो भी बता दिए, सब चीज आपको हम बताते हैं। जो भी नोटिफिकेशन मेरे तरफ से आपके लिए जरूरी होता है वो हम बताते हैं, ठीक है। बस जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक या किसी नए अपडेट के साथ। थैंक यू, जय हिंद।